होटल रेस्टोरेंट्स की एक सीक्रेट रेसेपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी आज मैं आपको दिखाऊंगी किस तरह से आप बना सकते हैं घर में बहुत आसानी के साथ और बहुत किफायती तरीके से वेस्टिबल स्टॉक यानि कि सबजियों का सत जिसको बोल सकते ह आप वह आपको मैं बनाना सिखाऊंगी यहां पर तो इसके लिए आप देख सकते हैं सबसे पहरे कुछ सबचीन लिया इन फेक्त है इसका डंडिया है तो हम लोग घर में सबजिया काटते हैं तो उसकी डंडि व्गएरा शू बसती ही है तो आप देख सकते हैं यहां पर फ तो इस तरह से कोई भी सब्जी ले लें और थोड़ा से गरम मसाले भी ले लें साथ में तो बहुत अच्छा वरना सब्जिया भी ले सकते हैं साथ में प्याज जरूर लें जो लोग प्याज नहीं खाते हैं प्याज किप कर दें और सारी सब्जियों को लेकर आपको एक लिट तो इनका जो भी सत होगा वो पूरा के पूरा पानी में आ जाएगा और उसके बाद में हम इसको फेक देंगे तो देखिए एक लिटर पानी हमने लिया सारे गरम मसाले इसमें डाल दिये थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं आदी चोटी चमप नमक डाल दिया तो आम के आम और गुट्लियों के दाम यानि की सबजियों में आपको डंडियों को फेकनी की जरूवत नहीं है उससे आप इस तरह से वेस्टेबल स्टॉक बना कर रख सकते हैं आप कोई भी चाइनी सूप बना रहे हो घर में वेस्टेबल सूप बना रहे हैं मंचाओ सूप बना रहे हैं होटन सार सूप बना रहे हैं आप स्वीट कौन सूप बना रहे हैं तो होटल बगएरा में जो भी सूप बनता है तो इसी तरह से वेस्टेबल स्टॉक बनाने के बाद में उसका यूज़ करके वो लोग सूप बनाते हैं, हम लोग घर में बनाते हैं, सिंपल पानी का यूज़ करते हैं और वो टेस्ट नहीं आता, रिजन यही है, कलर भी आता है इससे बहुत अच्छा हमारे सूप का, इससे नूट्रिशन भी बढ़ता है और साथी तो इस तरह से अगर आप घर में बनाएंगे, वेस्टिबल स्टॉक तो आपका भी सूप बिल्कुल मार्केट जैसा बनेगा, होटल, रेस्टॉरंट जैसा बनेगा, तो आज आपने सीक्रिट रेसिपी जान ली है, वेस्टिबल स्टॉक बनाने की, तो ये वेस्टिबल दो पैर से पहले से बना रख लीजें और आराम से उसको चार से पांस दिन तक बिल्फड वन विंक तक भी आप स्टोर कर सकते हैं, अगर देखिए विंटर्व का सीजन है तो वन वीक तक हप्स को स्टोर कर लीजें, अगर व्थी है तो आपको दोसे तीन दन में ही इसको use क तो देखिये, मैंने यहां पर इसी वेस्टेबल स्टा इसी चॉप हम भया है हम पोस्ट आप एनी तो आप इसी चॉप है क्था है तो इसका लिंक भी मैं दे दूँगी उस वीडियो में भी और यहां पर मैं आपको इसी वीडियो में होट ऐं सार सूप की रेसिपी का लिंक भी दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर लें तो perfect recipe है hotel restaurant style, vegetable soup बनाने की, hot and sour soup बनाने की तो friends, बना कर देखिए, पी कर देखिए और बनाने के बाद मैं feedback जरूँ शेयर करें Thank you so much for watching, see you again with new recipe, bye bye, love you